पालमपूर में बिशव हिंदू परसद बजरंग दल और मातरे शक्ति दुर्गा बहनी द्वारा किंदर सरकार द्वारा लाए गए सिटिजन सिप एमेंडमेट एक्ट और नेशनल रजिस्टर सर्टिपकेट के समर्थर में रैली निकाले गए पालमपूर में बिशव हिंदू परसद बजरंग दल और मातरे शक्ति दुर्गा बहनी द्वारा केंदर सरकार द्वारा लाए गए सिटिजन सिप एमेंडमेंट एक्ट और नेशनल रजिस्टर सर्टिपकेट के समर्थर में रैली निकाले गए और परदेशन किया गया बिशव हिंदू परसद बजरंग दल और मातरे शक्ति दुर्गा बहनी के कारेकरताओं का कहना है कि बिपक्स द्वारा देशवर में एक्ट का बिरोध करते हुए राजनिती करते हुए जो देश का माहौल खराब करने का पर्यास किया जा रहा है उसका हम बिरोध करते हैं पाकिस्टान, अफगास्तान और बंगला देश रह रहे अलब संख्योंकों के साथ बहुत अत्यचार हो रहे हैं क्यों नहीं उनको भारत की नाگ hairs दे जाये क्योंकि परदानमंत्री जोहललाल नेहरू और पाकिस्तान के उसमें के प्रदानमंतर से समझोता किया गया था कि अगर अलब संख्यकों को कोई समस्या होगी तो इसका भारत साथ देगा साथ में सरकार दोरा जो NPR को शुरू किया जा रहा है बोट जिन संख्या की गर्णा की दिस्टी से शुरू कर रही है तथा विपक्स और टुकडे गैंग दोरा इसका ब्रोध किया जा रहा है अगर जिन संख्या की गर्णा नहीं होगी तो देश में योजनाए कैसे शुरू हो पाएंगी रास्ट हित में रखते हुए इन सभी मुद्दों को सरकार लागो करे हम सोभी सरकार का समत्रन करते हैं विश्यव इंदू परसद बजरंग डल और मातरे शक्ती दूर्गा वहिनी ने केंदर सरकार से जनसंक्या नियंत्रन कानून को लाए जाने की मांग की इस सरकार ने जो हमारे जोलन समस्य मुद्धे हैं उनको सरकार धीरे धीरे जो है वो सुलजा रही है 70 वर्षों से आम समाज जो है वो इन मुद्धों को सुलजाने की कोशिश कर रहा है अब धारा 377 जो सरकार ने निरस्त की उसका पूरे चाहिए कोई भी समाज हो हिंदू हो हो मुस्लिम हो सिख और हिसाई हो सबने जो है वो इसका समर्थन किया अब यह हाल ही मैं अर्णे सिये लगू किया उसमें एक ही लक्षय था कि जो बाहर तीन देशों में पाकिस्तान बंगलादेश अफगानीस्तान यहां जो मन्योटी है उनके साथ जो है वो बहुत अत्याचार हो रहे हैं क्यों नहीं उनको नागरिकता दी जाए क्योंकि यह तो जोहलार नहरू के समय से वो जो पूर पाकिस्तान के परधान बंती थे उनके समय से यह समझोता किया गया था कि अगर अब अलप्शंक्यों के मैं अगर कभी भी कोई उनको द